Arya Poddar institute of management Rajasthan विश्वविद्यालय के सभागार में लेखा एवं सांख्यिकी विभाग Rajasthan विश्वविद्यालय और Tirupati college of technical education Jaipur की ओर से दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया। संगोष्ठी के उद्घाटन सत्र में मुख्य अतिथि KalicharanSaraf, विधायक विशिष्ट अतिथि doctor D P Sharma, ambassador Swachh Bharat Abhiyan, professor M L Chhipa, पूर्व कुलपति अजमेर मौजूद रहे। समारोह की अध्यक्षता Rajasthan विश्वविद्यालय की कुलपति अल्पना कटेजा ने की।
आपके है
यूनिवर्सिटी ऑफ Rajasthan के तत्वावधान में ये जो international conference innovative research and practices in commerce management and I T of sustainable development के बारे में जो पहली बार हो रही है, इसके लिए मैं इसके ऑर्गेनाइजर अशोक जी अग्रवाल को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। निश्चित रूप से इस प्रकार की इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज होती रहनी चाहिए, जिससे कॉमर्स मैनेजमेंट के बारे में आपस में किस देश में क्या चल रहा है इसके बारे में लोगों को जानकारी मिलेगी और इससे आज के इस ग्लोबलाइजेशन के युग में जब एक दूसरे को जानकारी मिलेगी तो उससे यूनिवर्सिटी ऑफ Rajasthan के तत्वावधान।
इस समय से Rajasthan के ए बी एस टी विभाग में किसी सेमिनार का आयोजन नहीं हो पाया था कोविड के कारण से और कई कारणों से। तो हमने दस साल बाद Rajasthan विश्वविद्यालय में एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस दो दिन की हमने आयोजित की है, जिसका टॉपिक आपके है innovative research and practices in commerce management and I T for sustainable development, क्योंकि सस्टेनेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट आज के युग का एक अहम मुद्दा है, क्योंकि जिस तरीके से संसाधनों का दोहन हो रहा है वो प्रकृति के साथ क्या है, खिलवाड़ है। उसका दोहन, संसाधनों का दोहन इस रूप में होना चाहिए कि संसाधन भी बने रहे और हमारा काम भी चलता रहे, हमें रिसोर्सेज भी मिलते रहें।